उल्लासनगर शहर में पिछले कुछ सालों में धोकदाईक इमारत गिरने से दुरगटना हुए थी इसको मद्दे नजर रखते वे हमने पिछले तीन सालों से धोकदाईक इमारतों का बारिश के पहली सर्वेक्षन किया है और ऐसे जो अती धोकादाईक इमारत है उनका सरेविक्षन करके उनके उपर हमने structural audit उनका करवा कि इसी अती धोकादाईक इमारत जो है उनको हमने निश्कासन किया है इसके साथ जीस इमारत का वरगी करन धोकादाईक जो कम है जैसा C2 category में आते ऐसे इमारतوں का हम खाली करके या हमारत में रहके भी हम उसका कुण्र निरमांक कर सकते या कुछ हमारत इसली के उसमें चोटी सी मरंमत करनी जुरत है ऐसी हमारतों का हमने लोगों को सूचना दे के नोटिस दे के उनसे मरंमत करवाई है तो शहर में दोकदाई कीमारत जितनी भी थी, इसके पहले हमने हर साल यादी को हम सर्वेक्शन करके अपडेक्ट करते हैं तो बारिश के पहले हम उल्लास नगर शहर में मन्याविक तजीश सिक इनके आदेश के अनुसार उनके मार्गलशन में हमें पूरे शहर में बनकम विबग और हमारे चार भी वार्ड ओफिसर हैं उनके जो करमचरे हैं उनके द्वारा हम शहर में सर्वेक्शन कर रहे तो ऐसी दोकदाईक इमारतों का सर्वेक्शन करके उनके अपडेटेड यादी बनाएंगे और ये पबलिक के लिए जारी करेंगे उसके साथ में ऐसे दोकदाईक इमारतों का structural audit करने के लिए हम उनके मालिक या उसमें रहने वाले जो लोग है उनको हम सुचित करेंगे और इसके बावजुद भी अगर उन्होंने structural audit नहीं किया और उसके उपर उचित कारिवाई नहीं किरी तो उसके उपर कानूनी कारिवाई करने की सुचना उनको दे देंगे तो यह हमारा हर साल का एक procedure है इस procedure को हम अभी से शुरू किया है हमने तो मैं नागरिकों को आभान करता हूँ आपके माद्यम से आपके आजूबाजू में अगर ऐसी कोई दोकादाई की इमारत है जिसको आपको लगता है कि ऐसी इमारत ढहने से कोई अभगात हो सकता है तो मान अगर पालिका के सम्मंदी प्रभाग अधिकरी इनको आप उसकी सुचना दीजे हमारी लोग इंजिनियर्स वगर भापे आके उसके इंस्पेक्शन करेंगे कोनार अपना शहर अपनी बाते है